नमस्कार दोस्तों, Car Music में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं प्रीत दुबे आज लेके आया हूं एक और नया वीडियो। गाइज आज का वीडियो है Smart Knowledge वाली प्लेलिस्ट के लिए। मींस जो कार एंटरटेनमेंट सिस्टम है, Stereo स्पीकर, बूफर, एम्पलीफायर, इनमें जो इशू आ जाते हैं उन पे मैंने एक प्लेलिस्ट बनाई है Smart Knowledge. इसके अंदर आपको Stereo के 110% सॉल्यूशन मिल जाएंगे। अगर आपके Stereo में कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर मुझे इंस्टाग्राम या Car Music Hub के फेसबुक पेज से कॉल भी कर सकते हैं। बाकी गाइज आज का वीडियो है Android Stereo के टच को कैसे Change करें। अगर ब्रेक हो जाता है, मींस टूट जाता है या टच वर्क नहीं करता है, तो उस कंडीशन में कैसे आप उसको रिप्लेस करेंगे न्यू टच के साथ। आज हमारे पास है 9 इंच एक Android Stereo जिसका टच मैं खुद Change करके दिखाने वाला हूं। बाकी गाइज क्या खर्चा आता है 9 इंच Stereo में टच Change करने पे, यह भी वीडियो के लास्ट में मैं बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो गाइज़ हमें Touch Change करने के लिए Stereo को पूरा खोलना पड़ेगा। तो हमने यहाँ से इसके जो स्क्रू थे वो निकाल दिए हैं और जो वारंटी सील आपको दिख रही है ये भी रिमूव करनी पड़ेगी, because अगर हम इसको रिमूव नहीं करेंगे तो Stereo प्रॉपर नहीं खुलेगा। तो अभी हमने इसको रिमूव किया और फाइनली बैक साइड इसका निकल चुका है। अभी हमें जो कनेक्शन है वो हटाने हैं, क्योंकि इन दोनों पार्ट्स को हमें अलग करना है, because जब हम टच को बाहर निकालेंगे तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम करेंगे, इसलिए हमने इसको निकाल दिया है और टच के कनेक्शन भी हटा दिए हैं। अभी हम टच को निकालते हैं स्क्रू ड्राइवर से। और यहाँ पे एक चीज़ बहुत ध्यान देने वाली है कि अगर आपने स्क्रू ड्राइवर ज़रा सा भी अंदर जाके कुछ टच कर दिया डिस्प्ले पे तो डिस्प्ले चली जाएगी और डिस्प्ले का प्राइस काफ़ी ज़्यादा होता है, तो वो बहुत नुकसान होगा आपका। तो इस चीज़ को ध्यान रखें, एक प्रॉपर टेक्नीशियन के पास ही ये काम करवाएं। और ये देखिए इस तरीके से आपका ये रिमूव हो जाता है और ये देखिए टच निकल गया, डिस्प्ले आपकी यहाँ पे रखी हुई है। अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है जो नया अपना टच है उसका जो डबल टेप लगा होता है साइड में वो निकालना है और जो पॉलीथीन लेयर है वो हटानी है। तो अभी हमने ये देखिए चारों तरफ से जो डबल टेप था वो निकाल दिया। इसी के थ्रू ये कनेक्ट हो जाती है डिस्प्ले के साथ, because यहाँ पे डबल टेप है। तो जब हम इसको पुश करेंगे तो ये डिस्प्ले से चिपक जाती है आपकी जो टच है। और टच जब चिपक जाती है तो उसको थोड़ी देर के लिए रख देते हैं उल्टा करके Stereo को, जिससे कि वो स्टैब्लिश हो जाए। सो ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, अगर थोड़ा सा इंटरेस्टेड हो बंदा तो घर पे भी कर सकता है, बट मैं रिकमेंड करता हूँ कि एक टेक्नीशियन को भी दें मौका थोड़ा बहुत कमाने का, तो वो इसको करके आपको दे देगा। सो ऑलमोस्ट ये काम हो गया और यहाँ पे हमें मैच करना है और मैच करने से पहले जो ये कनेक्शन है वो निकाल देना है, because इसके बिना आप इसको कनेक्ट नहीं कर पाएंगे प्रॉपर। और इसको मैच करना है, जो फोर एंगल रहते हैं फ्रेम के उनमें ये टकरानी नहीं चाहिए, मतलब टच नहीं होनी चाहिए, क्योंकि अगर आपने फ्रेम के ऊपर टच होते हुए पे पुश कर दिया टच को तब भी टूटने का डर रहता है। सो ऑलमोस्ट आपको चेक करना पड़ेगा कि प्रॉपर हमारा टच बैठा है कि नहीं। तो अभी ये प्रॉपर रख गया। अब हम थोड़ा सा पुश करते हैं तो ये स्टैब्लिश हो जाता है। बस टच आपका डल गया और इसके बाद सेम कनेक्शन करने हैं।
और कनेक्शन के बाद फिर हमें देखना है कि हमारा टच है जो वो प्रॉपर काम करता है कि नहीं। तो अभी हमने इसको लगा दिया है और जो बैक साइड था वो भी फिट कर दिया है। अभी देखिए इनके जो कनेक्शन हैं वो भी हम कर देते हैं और ये कनेक्शन याद रखने पड़ेंगे। बेसिकली तो जो केबल्स हैं, जो इसमें वायरिंग है, उसको आप सेम टू सेम जो सॉकेट है उसमें लगा ही सकते हैं, कुछ ज़्यादा है नहीं। आप देख सकते हैं इस तरीके से ये कनेक्ट हो जाएंगे एंड ये फाइनली आपका कनेक्ट हो गया। अब हम इसको प्रॉपर लगा के और स्क्रू ड्राइवर की मदद से इसको प्रॉपर लगा देते हैं और ऑलमोस्ट आपका जो टच था वो इसमें लग चुका है। अभी हम इसको स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या इसमें चल रहा है। तो ये देखिए स्टार्ट हो चुका है। अब टच देखेंगे आप थोड़ा सा रॉन्ग डायरेक्शन में काम करेगा या काम नहीं करेगा, अपोजिट डायरेक्शन में काम करेगा। तो उसके लिए आपको सबसे पहले कीपैड मैच करने पड़ेंगे जो कि आपको सेटिंग्स में मिल जाएंगे। यहाँ पे वॉल्यूम बटन वगैरह जो भी आपके साइड कीपैड होते हैं वो आप मैच कर दीजिए। उसके बाद इसको सबसे अच्छी चीज़ आप रिबूट ज़रूर करें, रिबूट कर दें, इरेज कर दें जो फैक्ट्री सेटिंग्स में होती है। बाकी आपको एक वीडियो शो कर रहा है स्क्रीन पे, वो देख लें तो आपको कैसे कैलिब्रेशन किया जाता है वो पता चल जाएगा। और फाइनली आपका जो Stereo है वो नया हो जाएगा और वर्क करने लगेगा।
आई होप गाइस कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसी तरीके से बहुत सारे इंफॉर्मेटिव और हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए Car Music Hub के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमें फॉलो कर लीजिए इंस्टाग्राम और फेसबुक पे। गाइस अगर आपको Touch Change करवाना है 9 इंच Stereo का तो प्राइस लगभग उन्नीस सौ रुपए आ जाता है विद कोरियर अगर आप दिल्ली से करवाते हैं। अगर आप अपने नियर कार एक्सेसरी शॉप या नियर सर्विस सेंटर पे सही करवाते हैं तो I think ये फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज में भी ठीक हो जाएगा, वो टच डाल के आपको दे देगा। बाकी अगर आपके Stereo में कोई भी प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स में लिखिए, इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए, फेसबुक पे आप हमें शेयर करिए अपनी प्रॉब्लम, तो हम कुछ ना कुछ सॉल्यूशन वीडियोस के लिए जरूर बनाएंगे। अगर आपको चाहिए एक Android Stereo तो अमेजॉन पे जो बेस्ट प्रोडक्ट है उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वो भी चेकआउट कर लीजिए, जिससे कि आप एक बेस्ट Stereo खरीद पाए। तो गाइस चलिए समाप्त करते हैं इस वीडियो को, मिलते हैं अगले वीडियो में, क्योंकि ये है Car Music Hub, यहां मिलेगा सब।